नमस्कार वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में बीटीसी शिक्षा दिग्दर्शन तीसरे सेमेस्टर से शैक्षिक मूल्यांकन, क्रियात्मक शोध एवं नवाचार विषय से पाठ है पहला, मापन एवं मूल्यांकन। इस ऑडियो आर्टिकल में केवल कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न ही इसमें बताए जाएँगे जो परीक्षाओं में आने योग्य हैं तथा आ सकते हैं। पहले हम ध्यान दें कि शैक्षिक मूल्यांकन विषय है तो इसमें केवल शैक्षिक मूल्यांकन ही रहेगा, यानी कि शिक्षा का मूल्यांकन करना। मूल्यांकन का तात्पर्य होता है निश्चित करने की क्रिया, यानी किसी भी वस्तु को निश्चित एक पैमाने पर रखा जाए, उसकी निश्चितता किया जाए। जैसे किसी वस्तु की उपयोगिता, गुण, महत्व आदि का होने वाला अंकन को ही मूल्यांकन कहते हैं। तो ऐसे ही चैप्टर है प्रथम मापन एवं मूल्यांकन। तो मापन का अर्थ होता है नापना एवं मूल्यांकन का वही अर्थ हुआ किसी वस्तु की उपयोगिता या गुण महत्व का होना। तो इसमें एक प्रश्न देख लेते हैं, मापन की संकल्पना। तो मापन को संकल्पना को स्पष्ट कीजिए। तो मापन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी वस्तु, प्राणी अथवा क्रिया की किसी विशेषता को निश्चित मापदंडों के आधार पर देख, देखा, परखा और मापा जाता है। उसे शब्दों, चिन्हों अथवा निश्चित इकाई अंकों में प्रकट किया जाता है। इसमें और शैक्षिक मापन का अर्थ को भी स्पष्ट कर लेते हैं। शैक्षिक मापन का अर्थ, मापन की क्रिया में विभिन्न पक्षों के संबंध में साक्ष्यों का संकलन किया जाता है। मापन किसी वस्तु या उपलब्धि का संख्यात्मक मान है। इस प्रत्यक्ष संबंध परिणाम अथवा मात्रा से होता है। यह एक परिमाणीकरण की प्रक्रिया है। इस परिभाषा में कुछ बताने की कोशिश की जाती है कि जिस प्रकार हम किसी वस्तु को खरीदते हैं तो उसका एक मापन इकाई होता है, जैसे या फिर तौल के दें या फिर नाप के दिया जाता है, जैसे कपड़े को नाप के दिया जाता है तथा किसी वस्तु को खरीदें जो द्रव के रूप में हो तो उसे तौल कर दिया जाता है। वही मापन यहाँ पे शिक्षा पर भी लागू किया जाता है। जैसे कि इस परिभाषा के अनुसार रमेश के गणित में 80 प्रतिशत अंक हैं, या फिर चंदन की बुद्धि लब्धि 140 है, या फिर कह सकते हैं चंदन का वजन 55 किलोग्राम है। दूसरे शब्दों में मापन में यह पता लगाया जा सकता है कि कोई वस्तु गुण या विशेषता में कितना है। इस प्रकार मापन में अंक प्रदान किए जाते हैं कि सही ज्ञान हो सके। परीक्षक छात्रों की उत्तर पुस्तिकाओं की जांच करके अपना निर्णय अंकों के रूप में देते हैं। यहाँ पर परीक्षक द्वारा छात्रों को दिए गए अंक बालक की उपलब्धि का प्रतीक है। अतः मापन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा विभिन्न योग्यताओं तथा गुणों को परिमाण के रूप में संबंध में बताया जाता है, परंतु इतना ही पर्याप्त नहीं रहता। अध्यापक को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि मापन द्वारा प्राप्त अंकों का स्तर क्या है, अर्थात छात्रों को प्राप्तांक कितने अच्छे हैं, इसका निर्धारण करना मूल्यांकन के अंतर्गत आता है। मापन के मुख्य तीन तत्व अथवा अंग होते हैं, यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो मापन के मुख्य तीन तत्व अथवा अंग हैं। पहला है वह वस्तु, प्राणी अथवा क्रिया जिसकी किसी विशेषता का मापन होता है। दूसरा है विशेषता को मापने के उपकरण अथवा विधियाँ। तीसरा है वह व्यक्ति जो मापन करता है, अर्थात मापनकर्ता। जैसे कि उदाहरण में बात करें, रमेश को परीक्षा में 80 प्रतिशत अंक परीक्षक देता है। रमेश वह प्राणी हो गया जिसका मापन किया जाता है। और आगे रमेश की कॉपी मापने के उपकरण का प्रयोग हुआ है इस पर, जिसके कॉपी को चेकर चेक करके अंक प्रदान करेगा तथा जो परीक्षक है वह व्यक्ति है जो रमेश की कॉपी को चेक करता है, यानी कि परीक्षक मापन करता हुआ। मापन के तीन प्रकार होते हैं। पहला है निरपेक्ष मापन, दूसरा है सामान्यीकृत मापन, तीसरा है एब्सेटिव मापन। पहले जान लेते हैं निरपेक्ष मापन किसे कहते हैं। निरपेक्ष मापन वह है जिसमें परम शून्य की स्थिति संभव होती है, जिसका पैमाना शून्य से शुरू होता है। शून्य से अधिक होने पर धनात्मक और शून्य से कम होने पर ऋणात्मक मापन होता है। उदाहरण के लिए किसी स्थान के तापमान को लीजिए, वह शून्य भी हो सकता है, शून्य से अधिक भी हो सकता है और शून्य से कम भी हो सकता है। इस प्रकार का मापन भौतिक चरों में ही संभव होता है, शैक्षिक एवं मनोवैज्ञानिक चरों में नहीं, क्योंकि शैक्षिक एवं मनोवैज्ञानिक चरों में परम शून्य की संभावना नहीं होती। जैसे यदि किसी उपलब्धि परीक्षण में किसी छात्र को शून्य अंक प्राप्त भी होता है तो इसका अर्थ यह कदापि नहीं होता कि उस विषय में छात्र की योग्यता शून्य है। इसका केवल इतना अर्थ होता है कि छात्र उपलब्धि परीक्षण के किसी भी प्रश्न को हल न करने में असमर्थ है। मापन के दूसरे प्रकार सामान्यीकृत मापन है, इसके बारे में भी जान लें। सामान्यीकृत मापन वह मापन है जिसमें प्राप्तांक एक दूसरे से प्रभावित नहीं होते, वे स्वतंत्र रूप से प्राप्त होते हैं। इसकी दूसरी पहचान यह है कि इसमें परम शून्य की संभावना नहीं होती। उदाहरण, यदि किसी विषय में उपलब्धि परीक्षण में कोई कोई छात्र शून्य अंक प्राप्त करता है तो इसका अर्थ यह कदापि नहीं होता कि उस विषय में उस छात्र की योग्यता शून्य है। इसका केवल यह अर्थ होगा कि किसी भी प्रश्न को हल करने में वह छात्र असफल रहा। समाजशास्त्रीय अध्ययन, मनोवैज्ञानिक और शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग किए जाने वाले परीक्षणों से प्राप्त प्राप्तांक प्रायः सामान्यीकृत माप ही होते हैं। मापन के प्रकार में लास्टवा है इप्सेटिव मापन के बारे में भी जान लें। मापन के अनेक उपकरण एवं विधियाँ हैं। इनमें एक उपकरण अथवा विधि ऐसी है जिसमें व्यक्ति अथवा छात्र को बाध्य चयन करना होता है। इस विधि द्वारा मापन करने को कैटिल ने एप्सेटिव मापन कहा है। तो इसमें यह भी पता चल जाता है एप्सेटिव मापन का नामकरण किसने किया, तो कैटिल ने किया। कैटिल ने एप्सेटिव मापन कहा है। इसमें व्यक्ति अथवा छात्र के सामने कुछ प्रश्न, कथन अथवा समस्याएँ उपस्थित की जाती है और छात्र को उन्हें वरीयता क्रम यानी कि एक, दो, तीन, चार आदि प्रदान करने के लिए कहा जाता है। यदि छात्र किसी एक कथन को प्रथम वरीयता एक अंक प्रदान करता है तो वह किसी दूसरे कथन को यह वरीयता या अंक प्रदान नहीं कर सकता। इस प्रकार के मापन उपकरण को बाध्य चयन प्रश्न कहा जाता है और इसके द्वारा मापन को इप्सेटिव मापन कहा जाता है। इस प्रकार के मापन से सभी छात्रों को एक, दो, तीन, चार अंक ही प्रदान करने होते हैं, इसलिए सभी छात्रों के माध्यमान एम और मानक विचलन एस डी समान होते हैं। आगे शैक्षिक मापन के स्तर के बारे में जान लें। कोई भी मापन कितना शुद्ध है यह उसके स्तर से पता चलता है। मुख्य रूप से मापन के चार स्तर हैं। पहला है शाब्दिक अथवा नामित स्तर, जिसको नॉमिनल स्केल कहते हैं। दूसरा है क्रमित स्तर, ऑर्डिनल स्केल। तीसरा है अंतराल स्तर। चौथा है अनुपात स्तर, रेशियो स्केल। तो इससे यह पता चलता है कि शैक्षिक मापन के चार स्तर होते हैं। तो मापन के बारे में हमें यह सब जानकारी रखना जरूरी है। अगला प्रश्न है, शैक्षिक मूल्यांकन की संकल्पना स्पष्ट कीजिए। मूल्यांकन शैक्षिक प्रक्रिया एक अभिन्न अंग है। मूल्यांकन न केवल शैक्षिक प्रक्रिया से जुड़ा है बल्कि जीवन के प्रत्येक पहलू से संबंधित है। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी रूप में मूल्यांकन की अपेक्षा की जाती है। उदाहरणतः एक डॉक्टर अपनी औषधि की प्रभावशीलता का मूल्यांकन रोगी के स्वास्थ्य में सुधार के आधार पर करता है। बाग का माली अपने पौधे का मूल्यांकन उनकी सुंदरता के आधार पर करता है। ठीक इसी प्रकार एक शिक्षक अपने प्रभावी शिक्षण का मूल्यांकन विद्यार्थी में हुए अपेक्षित व्यवहार परिवर्तन के आधार पर करता है।
इस दृष्टिकोण से मूल्यांकन शिक्षा के उद्देश्यों पर आधारित है। मापन द्वारा गुणों, योग्यताओं तथा विशेषताओं के परिणाम के बारे में जानकारी प्राप्त होती है कि अमुक छात्र ने 50 में से 30 या 40 अंक प्राप्त किए हैं, परंतु 50 में से 30 या 40 अंक प्राप्त करना ही पर्याप्त नहीं होता है। अध्यापक को यह जानना आवश्यक है कि प्राप्तांक कितने अच्छे हैं। अतः मूल्यांकन के अंतर्गत किसी गुण, योग्यता या विशेषता का मूल्य निर्धारित किया जाता है। अर्थात मूल्यांकन द्वारा परिणामात्मक या गुणात्मक दोनों ही प्रकार की सूचनाएँ प्राप्त होती है। इसके आधार पर छात्र की योग्यता एवं उपलब्धि दोनों का आकलन किया जाता है। मूल्यांकन के शाब्दिक अर्थ को स्पष्ट करते हुए कहा जा सकता है कि मूल्यांकन दो शब्दों के मेल से बना है। मूल्यांकन बराबर मूल्य धन अंकन। इस प्रकार मूल्यांकन का आशय किसी वस्तु या व्यक्ति के मूल्य को आंकने की वह प्रक्रिया है जिसमें मापित मूल्य का अवलोकन कर उसकी उपयोगिता या मूल्य का निर्धारण किया जाता है। तो इसमें जो है मूल्यांकन मूल्य का किसी व्यक्ति का वैल्यू से तात्पर्य रखता है कि वो कितना कीमती है, कितना अपना समाज में बना रखा है। अंकन का तात्पर्य होता है आंकना। कुछ शिक्षा शास्त्री शैक्षिक मूल्यांकन की त्रिमुखी प्रक्रिया को बताए हैं, जैसे कि ड्यूवी के अनुसार शैक्षिक मूल्यांकन एक त्रिमुखी प्रक्रिया है। शैक्षिक मूल्यांकन एक जटिल प्रक्रिया है। नवीन धारणा के अनुसार इस प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु बताए हैं: शिक्षण उद्देश्य, अधिगम अनुभव, मूल्यांकन के उपकरण या व्यवहार परिवर्तन। ड्यूवी ने शैक्षिक मूल्यांकन के तीन बिंदु या अंग होने के कारण इसे त्रिमुखी प्रक्रिया कहा है। उपरोक्त तीनों अंग परस्पर घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं। तथा अगला शिक्षा शास्त्री है डॉक्टर पटेल के अनुसार अनुसार शैक्षिक मूल्यांकन की प्रक्रिया चतुर्मुखी है। डॉक्टर पटेल ने सन 1978 में चार बिंदुओं के आधार पर शैक्षिक प्रक्रिया की व्याख्या की है, जो इस प्रकार है। पहला बताते हैं विषय वस्तु, दूसरा है शैक्षिक उद्देश्य, तीसरा है अधिगम क्रियाएं, चौथा है मूल्यांकन पद्धति। आगे है मूल्यांकन की शिक्षा में आवश्यकता तथा महत्व के बारे में। मापन और मूल्यांकन की शिक्षा में निम्न प्रकार की आवश्यकता पड़ती है, जैसे मूल्यांकन हो जाने से सीखने की प्रेरणा बढ़ती है, पाठ्यक्रम में परिवर्तन, शिक्षण में उन्नति, निर्देशन एवं परामर्श में सहायक, परीक्षा प्रणाली में सुधार, विद्यालयों में सुधार।
शिक्षा में मूल्यांकन के उद्देश्यों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। मापन एवं मूल्यांकन का अपने में न कोई उद्देश्य होता है और न कार्य। जिस क्षेत्र में इनका प्रयोग जिन उद्देश्यों से किया जाता है, उस क्षेत्र में इनके वही उद्देश्य होते हैं और इन उद्देश्यों की पूर्ति करना इनके कार्य होते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में मापन एवं मूल्यांकन के उद्देश्य एवं कार्य निम्न प्रकार से प्रदर्शित किए जाते हैं। चयन एवं वर्गीकरण में सहायक, पूर्व कथक, तुलना, परामर्श एवं निर्देशन, निदान, संशोधन, अभिभावकों, प्रबंधकों एवं प्रशासकों को छात्र की उपलब्धि के विषय में बताना। आगे मूल्यांकन के क्षेत्र के बारे में भी कुछ जानें। मूल्यांकन का क्षेत्र अत्यधिक व्यापक है। आर एस वर्मा के अनुसार मूल्यांकन के क्षेत्र से हमारा तात्पर्य उन क्षेत्रों से है जिनमें व्यवहारगत परिवर्तन हो सकते हैं। दूसरे शब्दों में किसी मूल्यांकन किया जाए प्रश्न का उत्तर ही मूल्यांकन का क्षेत्र निर्धारित करना है। मूल्यांकन द्वारा हम व्यक्तित्व के विभिन्न आयामों का पता लगाते हैं। ये आयाम संवेगात्मक, सामाजिक, नैतिक, शारीरिक तथा बौद्धिक क्षेत्रों से संबंधित हो सकते हैं। मूल्यांकन का संबंध केवल छात्र की बौद्धिक उपलब्धि से न होकर उसके संपूर्ण व्यक्तित्व से है। रेमस तथा गेज के अनुसार मूल्यांकन किसी प्रक्रिया की व्यापकता छात्र के समस्त व्यक्तित्व पर अपने प्रसार का उल्लेख करती है, न कि केवल उसकी बौद्धिक उपलब्धि पर। मूल्यांकन के क्षेत्रों के अंतर्गत छात्र के व्यक्तित्व के अंग अग्र अंग हैं, जो इस प्रकार है। पहला बताते हैं ज्ञान। ज्ञान किस प्रकार? मूल्यांकन में इस बात का अध्ययन किया जाता है कि छात्र ने विषय वस्तु के संबंध में कितना ज्ञान अर्जित किया है। अगला है कुशलताएँ। कुशलताओं का संबंध पाठ्य विषय से संबंधित कुशलताओं से है। नंबर तीसरा है रुचियाँ। इसका संबंध किसी वस्तु, विषय या क्रिया को पसंद करने या ना करने से है। अभिरुचि परिणामों का आयोजन इसी उद्देश्य से किया जाता है। योग्यताएँ। छात्रों की योग्यताओं का ज्ञान करना। योग्यताएँ समान तथा विशिष्ट दोनों प्रकार की होती है। अगला है सूचना। छात्र के ज्ञान के संबंध में कितनी सूचना का संकलन किया गया है। है बुद्धि। यह ज्ञात करना कि कुछ छात्र क्यों भूल जाते हैं तथा गलतियाँ की पुनरावृत्ति क्यों करते हैं। अगला है शारीरिक स्वास्थ्य। शारीरिक स्वास्थ्य का मापन करना मूल्यांकन के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसके लिए प्रश्नावली, स्वास्थ्य इतिहास तथा निरीक्षण पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है। वास्तव में शरीर स्वास्थ्य भी एक महत्वपूर्ण तत्व है, जिसका मापन किए बिना कोई भी मूल्यांकन अधूरा रह जाएगा।
छात्रों की त्रुटियां यह अगला है। मूल्यांकन के छात्र द्वारा की जांच हो जाती है कि वह त्रुटियां क्यों कर रहा है। त्रुटियों की ज्ञान हो जाने से उनके निराकरण के प्रयास किए जाते हैं। शैक्षिक मापन का विकास काल कब से कब तक माना जाता है? तो शैक्षिक मापन के विकास काल 1905 में बीने बीने ने बुद्धि परीक्षण हेतु एक टेस्ट का निर्माण किया। शैक्षिक मापन का विकास काल 1900 से 1960 तक माना जाता है। 19वीं शताब्दी मापन की प्रारंभिक अवस्था है तथा 20वीं शताब्दी मापन की चरम अवस्था कहलाती है, क्योंकि 1960 तक बहुत से परीक्षण बन चुके थे। अगला है शिक्षण उद्देश्य से क्या तात्पर्य है? बालक एवं समाज के हित को देखते हुए हम शिक्षा के द्वारा बालक के व्यवहार में निज परिवर्तनों को करना चाहते हैं, वे शिक्षण उद्देश्य कहलाते हैं। इन्हीं को केंद्र मानकर संपूर्ण शिक्षण क्रिया संभावित होती है। अधिगम अनुभव से आप क्या समझते हैं? इन शिक्षण उद्देश्यों के अनुकूल शिक्षक विद्यालय में ऐसा वातावरण प्रस्तुत करता है जो बालक के सीखने के अनुभव उत्पन्न करने में सहायक होता है। यह अनुभव बालक के ज्ञानात्मक, भावात्मक तथा क्रियात्मक पक्ष के संबंध में होते हैं। व्यवहार परिवर्तन का शिक्षण उद्देश्य से क्या संबंध है? व्यवहार परिवर्तन शिक्षण के उद्देश्य की प्राप्ति का संकेत देते हैं। व्यवहार परिवर्तन के द्वारा शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति के संबंध में पता चलता है। रॉस के अनुसार मापन एवं आधुनिक सभ्यता का क्या संबंध है? तो रॉस के अनुसार यदि मापन के सारे यंत्र तथा साधन इस संसार से लुप्त कर दिए जाए तो आधुनिक सभ्यता बालू की दीवार की तरह ढह जाएगी, यह रॉस ने कहा है। अगला है विलियम वुंट की प्रथम मनोवैज्ञानिक की प्रयोगशाला कब और कहाँ स्थापित है? मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में मापन की प्रारंभ विलियम वुंट के द्वारा सन अठारह में जर्मनी के नगर लिपजिग में मनोवैज्ञानिक की प्रथम प्रयोगशाला की स्थापना के परिणाम स्वरूप हुआ था। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद। नमस्कार, वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में बीटीसी शिक्षा दिग्दर्शन तीसरे।